आपको जमीन पर रहने वाली गाए के बारे में तो पता होगा मगर कभी आपने समुदर के अंदर रहने वाली गाए देखी है इसे समुदरी गाए के नाम से जाना जाता है विज्ञान की भाषा में इसे मैनाटी, मैनाटीज कहते हैं देखने में ये जीव समुद्री सील की तरह लगते हैं इनकी गर्दन पूरे शरीर के मुकाबले छोटी होती है ये समुद्र की सतह पर उगने वाले घांस को खाकर जिंदा रहते हैं एक रुपोर्ट के अनुसार कई साल पहले समुद्री गायधर्ती पर रहा करते थे मोबला किरने या डेविल किरने कहलाने वाली ये उलने वाली किरने जीनस मोबला की सदस्य है और मंटा किरनों से निकटा से संबंधित हैं जीनस में ग्यारा मान्यता प्राप्त प्रजातिया हैं और वे भूम अध्य सागर से लेकर कैलिफोर्निया के तट के पास प्रशान्थ महा सागर तक दुनिया भर के गर्म पानी में पाए जाते हैं उरने वाली मचली एक सो कोटिडे एक परिवार है जिसमें उरने वाली मचलीयों की 40 से अधिक विभिन प्रजातियां शामिल हैं इन मचलीयों में विशेश पेक्टोरल पंख होते हैं जिन्हें बराया और चप्टा किया जा सकता है ताकि वे पानी से बाहर कूद सकें और 37 मेल प्रती घंटे की गती से उर सकें उरने वाली मचलीयां सतह तक शक्तिशाली धंग से तैरती हैं और फिर अपने पंखों का उप्योग करके 600 फीट से अधिक तक उरती हैं यहां तक की 4 फीट तक की उचाई तक भी पहुँचती हैं वालेस का उरने वाला मेधक वालेस का उरने वाला मेधक राकोफोरिस निग्रोपालमेट्स ओरने वाले मेंधकों की कई प्रजातियों का सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध नमूना है मलेशिया और बोर्नियों के उश्मकटिबंधिय जंगलों के मूल निवासी है वालेस का ओरने वाला मेंधक अपना अधिकांज समय पेडों पर बिताता है और केवल अंडे देने या सहवास करने के लिए उतरती है खत्रे की स्थिती में या कीलों का शिकार करने पर शाखाओं से कूदने के बाद वे 50 फीट तक की दूरी तक सरकने के लिए अपने पैरों के बीच की जाली का उप्योग करते है